In this video we'll talk about problem phase by student, those who are targeting for NCHM, CTE, JEE, total management को ले करके and 12 बोर दोनों के exam की preparation एक साथ कर रहे हैं. ठीक है, तो क्या-क्या problem phase हो रहे हैं, उनका तो ये tension है कि भी मैं दोनों exam कैसे balance करूँ? आपको balance करना ही पड़ेगा अगर दोनों exam crack करना है. और बहुत easy है, मैंने इसका formula बहुत पहले वाले वीडियो में भी दे दिया हुआ है. Monday to Friday, Saturday Sunday. I repeat Monday to Friday, Saturday Sunday. Monday to Friday आप 12 पर यादा focus करो आपके. 5 दिन आपने 12 बोर्ड की full तयारी की. Saturday Sunday weekend जो है उसमें NCHM को यादा focus करो. मतला थोड़ा time आप 12 में 12 बोर्ड की preparation को ले करके. ठीक है. बट NCHM को यादा time दो. और जब Monday to Friday है, तब आपका NCHM को कम time दो. थोड़ा time देना, एक घंटा, दो घंटा, जो भी आप दे सकते हो. और बाकी time आपका 12 बोर्ड को देना है आपको. ये management आपको लाना पड़ेगा आपके अंदर. ठीक है, अगर आपने ये चीज़ कर ली, निकल जाएगा exam. बहुत tough भी exam में है, बहुत easy भी नहीं है. क्यों लाइट वाले एरिया है, उसको weekday में करो, weekday में कौन से लाइट वाले एरिया है, जैसे आपका gk हो गया, आदा एक गंटा वीडिया आपने gk पल लिया, स्टाटिक भी पल लिया, current affairs, वीडियो देख लिया है, मैंने वोरे के dashboard पर सारे वीडियो है, ठीक है, उसके बाद आ सारे 500 questions का handout से वो complete करना है, ठीक है, बचा आपका logic और maths, वो आपको साइडे Sunday करना है, और service attitude जो है, उसको लेके बिल्कुल tension मतलो, last के एक दो महिना पहले, तीन महिना पहले भी वो आराम से हो जाएगा, उसका tension बिल्कुल भी नहीं है, वो आप mock लिको के mock question से ही हो जाने वा आपके English बहुत अच्छी हो जाएगे, अभी नहीं, आप hotel management करके, जब आगे job के लिए जाओगे, international जा रहे है, national business deal के लिए जा रहे है, तो वो future में आपके profession पे भी काम आने वाला है, तो English आप इस पे काम करी लो, ठीक है, without fail, alright, now weekend पे आपने maths और logic रखा हुआ है, तो कोश आपको मिले हो गए, वो देख लूप, ठीक है, so that sudden Sunday जब मैं बैठूँगा, तो मुझे सीधा solve करना है question, first study question आपके book के solve कर लिया, बहुत हो गया, दो बास सारे question कर लेना, same type of question exam में आजटेज आने वाले है, ठीक है, so weekend में आपको long sitting लगेगी, मतलब 6 गंटे की, 8 गंटे क sitting लगेगी, ठीक है, या 5 गंटे, 6 गंटे के sitting लगेगी, डिपेंड करता आपका mass, बहुत weak है, या okay है, या तो strong है, वैसे logic, logic में कोई problem नहीं है, 2-3 गंटा बैठो गे major question हो जाएगा, अगर question नहीं हाते तो book के वेज़े solution भी दिया है, आप solution भी देख सकते हो, ठीक है, जड़ा time लगाना है, 12 board को लेके, और जड़ा time लगाना है, इंसे चंसेटी, JW को लेके, simple है, ठीक है, and preparation को लेके, if you want any assistant, any guidance, अगर आपको coaching join करनी है, live class या तो classroom के लिए, then you can contact to us, live class को लेके, you can contact on this number, 8828581455, and classroom को लेकर के, अगर आप Mumbai based हो, निये तो Mumbai हो, तो आप center में वि होगा किया कि आप 12 पर फोकस करोगे, 12 निकल जाएगा, NCHM में रांक कम आएगा, तो lower IHM मिलेगा, और lower IHM मिलेगा, तो problem है, future में placement को लेकर के, so that is why target top 5, top 10 IHM, अच्छा रांक आएगा, तो अच्छा college आपको definitely मिलेगा, so I hope this is clear, still if you have any doubt and query, you can write in the comment box, I'll be happy to reply you, all the very best, thank you. 12 बाएगा रांक कि आपको आपको इसा बाले कर दो, यह दो मिलेगा, तो झाले कि आपको एगा है, कि आपको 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 एगा इसा कर दो.